हेलो बच्चों, मेरा नाम है छाया प्रतिभा खिलवार, आप लोगों की BIOLOGY फैकल्टी स्वागत करती हूँ आपके ABHIPSA Education For Excellence पर। बच्चों, आज हम ABHIPSA की टीम के तरफ से, पूरे ABHIPSA परिवार की तरफ से आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा मंच लाए हुए हैं, जो कि सिर्फ आपके स्टडी के लिए है। मतलब आप किस तरह से अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे तरीके से कर सकती हैं, सिर्फ उसी के लिए ही ये मंच आपके लिए आया हुआ है। तो चलिए भाई, हम देर नहीं करते हैं, सीधे अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। आप लोगों को एक बहुत अच्छा टॉपिक इसमें आप चर्चा करने वाली हूँ, जो कि है डीएनए। जैसे डीएनए तो आप लोगों ने सभी सुना ही होगा, क्योंकि जब भी यदि किसी का रेप हो जाए या किसी अनुवांशिक लक्षणों का अगर हमको पता लगाना चाहिए तो इसके लिए डीएनए कितना ही आवश्यक होता है, आप लोगों के जानकारी में होगा ही। और जानकारी नहीं भी होगा तो भी आप मेरे माध्यम से पूरी जानकारी ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा टॉपिक है डीएनए, जो कि होता है एक अनुवांशिक पदार्थ होता है। क्या होता है? अनुवांशिक पदार्थ होता है। अब ये अनुवांशिक पदार्थ जो डीएनए है कहाँ पाया जाता है बच्चों, कहाँ पाया जाता है? तो समझना, डीएनए जो होता है, जो अनुवांशिक पदार्थ होता है, वो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में भी पाया जाता है और यूकैरियोटिक कोशिकाओं में भी पाया जाता है। अर्थात जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं होती है, जैसे बैक्टीरियल सेल हो गई, ये सारी चीज़ें क्या है, प्रोकैरियोटिक कोशिका होती है, है ना। तो इसमें भी डीएनए पाया जाता है और आपके में भी डीएनए पाया जाता है। आप कैसे कोशिका हो? यूकैरियोटिक कोशिका हो, तो यूकैरियोटिक कोशिका में भी डीएनए पाया जाता है। वायरस में भी ये डीएनए पाया जाता है भाई, बैक्टीरियोफेज वायरस, इस सारे वायरस में भी डीएनए पाया जाता है। चलिए हम एक एक चीज़ को बहुत ध्यान से समझते जाएंगे कि ये होता क्या चीज़ है, इसकी खोज किसने की, इसको देखा सबसे पहले किसने, ये सारी चीज़ों के बारे में हम आज जानकारी लेने वाले हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, जो कि है हमारा topic DNA. What is DNA भाई, डीएनए क्या है? तो समझो कि डीएनए क्या होता है। तो जो कि हमको सबको पता है कि डीएनए एक अनुवांशिक पदार्थ होता है, जेनेटिक मटेरियल होता है डीएनए, जो लक्षणों को, जो आपके लक्षण होते हैं, देखिए ऐसे समझिए, आपके माता-पिता, आपके माता-पिता के आप संतानें हैं, तो आपके जेनेटिक लक्षण जो है, यानी कि माता-पिता के जेनेटिक लक्षण हैं आपके में आए हैं। यानी कि ऐसा समझिए कि आप हैं, ठीक है, मैं आप लोगों का ही डायग्राम बना देती हूँ भाई। ऐसा समझिए, ये कौन है, ये आपके पिताजी हैं, ठीक है, ये आपके क्या है, पिताजी है, और ये आपकी क्या है, माताजी हो गई, ठीक है। तो ये आपके पिताजी और ये ये क्या है, आपकी माताजी हो गई, जिसकी आप दोनों क्या है, यानी कि आप या आपके भाई बहन जो भी हो, या आप ही की बात करते हैं, ठीक है। आप क्या है, उनके नन्हे मुन्ने प्यारे प्यारे शैतान से बच्चे हैं, है ना, जो जो क्या करते हैं भाई, गुब्बारे लेने के लिए रोते रहते हैं, हैं। तो समझिए ये आपके पापा है, है ना, ये आपके क्या है, पापा है। पापा कैसे है, नर है। और ये क्या है, आपकी माता है। माता क्या है आपकी, मादा है, है ना, वो कैसी है, मादा है, फीमेल है। तो इनके जेनेटिक लक्षण यानी कि आपके माता पिता के अनुवांशिक जो लक्षण हैं कहाँ आएंगे, आपके में आते हैं। जो इनके में अनुवांशिक पदार्थ होगा, अनुवांशिक जो पदार्थ होगा इन दोनों में, है ना, दोनों के में अनुवांशिक पदार्थ होगा, क्योंकि इनके भी डीएनए, डीएनए मतलब अनुवांशिक पदार्थ, तो इनका जो डीएनए है किस में आएगा, आपके में आएगा ना, क्योंकि इन्हीं के द्वारा तो आप उत्पन्न हुए हो। आप पैदा कहाँ से हुए, आपकी माता और पिता के द्वारा। तो अनुवांशिक क्या होता है, अनुवांशिकी, तो समझो अनुवांशिक जो पदार्थ होता है, जेनेटिक जो पदार्थ होता है, एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी क्या करता है, लक्षणों का स्थानांतरण करता है। किसका, लक्षणों का स्थानांतरण करता है। इसी को हम क्या बोलते हैं, डीएनए कहते हैं। तो डीएनए होता कहाँ है भाई? अब ये डीएनए आपके मम्मी पापा, आपके में डीएनए जो है वो आया कहाँ से? समझो कि हमने कहा कि आपके माता पिता के लक्षण जो है आपके में जाए, आपके में गया अर्थात डीएनए ही गया है। तो डीएनए जो इनके में आया है, यानी कि आपके में जो डीएनए आया है, जो आपके माता पिता का डीएनए जो आपके में आया है वो होता कहाँ है? आपके मम्मी की बात करूं चाहे आपके पापा की बात करूं, किसी भी फीमेल और मेल की हम बात करें, कोई भी जीव हो, हम किसी भी नर और मादा की बात करें, सभी में डीएनए पाया जाता है। तो डीएनए कहाँ पाया जाता है बच्चों? याद रखेंगे डीएनए जो पाया जाता है सभी प्रोकैरियोटिक कोशिका में पाया जाता है और यूकैरियोटिक कोशिका में भी पाया जाता है। तो अधिकांशतः ये यूकैरियोटिक कोशिकाओं के केंद्रक में पाया जाता है। आप समझते जाइएगा, मैंने कहा क्या, अधिकांशतः समझते जाइए, ये क्या है आपका न्यूक्लियस है, ठीक है। ये क्या है, केंद्रक। हमने पढ़ा हुआ था ये क्या होता है, ये हमारी कोशिकाएं होती है और इस कोशिका के अंदर होता है केंद्रक और केंद्रक के अंदर पाया जाता है क्रोमोसोम पाया जाता है। हमको पता है ये चीज, ये क्या है, कोशिका है, ठीक है। ये क्या है भाई, ये कोशिका है और कोशिका के अंदर पाया जाता है क्या, केंद्रक पाया जाता है। सिर्फ केंद्रक होता है क्या, नहीं, सिर्फ केंद्रक नहीं होता भाई, यहाँ पर आपको माइटोकॉन्ड्रिया मिलेगा, लाइसोसोम मिलेगा, राइबोसोम भी मिलेगा, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम मिलेगा, ठीक है। तो ये सारे के सारे कोशिकांग जो हैं कोशिका के अंदर मौजूद होते हैं, ठीक है। लेकिन हम किस बारे में बात कर रहे हैं? आज हम बात कर रहे हैं जो है क्या, न्यूक्लियस, सॉरी हम बात कर रहे हैं डीएनए के बारे में। समझिए, हम आज बात कर रहे हैं किसके बारे में? हम केंद्रक के अंदर उपस्थित डीएनए के बारे में बात कर रहे हैं। इसको हम क्या कहते हैं? क्रोमोसोमल डीएनए कहते हैं, जो कि क्रोमोसोम में उपस्थित होता है। क्लियर है? तो अब समझिए, इस केंद्रक के अंदर जो डीएनए पाया जाता है, ये किसकी बात हो रही है? ये बात हो रही है यूकैरियोटिक कोशिका के अंदर। यूकैरियोटिक कोशिका के अंदर में केंद्रक के अंदर डीएनए पाया जाता है। अब हम प्रोकैरियोटिक कोशिका की बात करें तो प्रोकैरियोटिक, चलिए यहाँ पर हम बना देते हैं एक प्रोकैरियोटिक कोशिका। अब इस प्रोकैरियोटिक कोशिका के अंदर में देखिए भाई, जो डीएनए होता है, देखिए दो टाइप के डीएनए पाया जाता है, एक इधर बना देते हैं और एक इधर बना देते हैं। देखिए कुछ जो बैक्टीरिया होते हैं वो भी प्रोकैरियोटिक कोशिका के जो अंदर आते हैं, जैसे E coli bacteria, E coli bacteria जिसको हम कहते हैं एस्चेरिचिया कोलाई कहते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर में दो टाइप के डीएनए पाए जाते हैं, आपको दिख रहा है एक जो डीएनए है इसको हम कहते हैं प्लाज्मिड डीएनए, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं? प्लाज्मिड डीएनए कहते हैं, और एक को हम कहते हैं क्रोमोसोमल डीएनए, ठीक है, क्रोमोसोमल डीएनए कहते हैं। कहने का अर्थ ये है बच्चों, ये मैं इसलिए बता रही हूँ ताकि आपको पता होना चाहिए कि डीएनए कहाँ कहाँ पाया जाता है। तो यूकैरियोटिक कोशिका में होता है, लेकिन यूकैरियोटिक कोशिका के केंद्रक के अंदर होता है। ये क्या है? केंद्रक है, तो केंद्रक के अंदर होता है यूकैरियोटिक कोशिका में। हम प्रोकैरियोटिक कोशिका की बात करें तो यहाँ पर केंद्रक नहीं पाया जाता, यहाँ पर केंद्रक जो है नहीं पाया जाता, अर्थात ये कहाँ पर होंगे डीएनए? भाई केंद्रक तो नहीं पाया जाता है, तो फिर ये जो डीएनए है वो कहाँ पर पाया जाएगा? तो ये जो डीएनए है ये साइटोप्लाज्म में ही पाया जाता है, अर्थात हम यूं कह सकते हैं यह ये एक केंद्रक के, इसमें तो केंद्रक उपस्थित ही नहीं होता, ये साइटोप्लाज्म में बिखरे हुए होते हैं, ठीक है। तो कुछ प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं के अंदर जैसे बैक्टीरिया जो सेल है उसमें दो टाइप के डीएनए पाए जाते हैं। आपको दिख रहा होगा एक कैसा है, राउंड शेप का दिखाई दे रहा है जिसको हम प्लाज्मिड बोल दिए, इसको हम क्या कह दिए, क्रोमोसोमल डीएनए कह देते हैं। दो टाइप के डीएनए पाए जाते हैं। तो ये है क्या, ये कहाँ का बात कर रहे हैं हम, ये बात कर रहे हैं कि डीएनए होता कहाँ पर है, ठीक है। अब समझिएगा, ये जो डीएनए है, आप ध्यान दीजिएगा, यूकैरियोटिक कोशिका ही की हम बात कर रहे हैं, तो यूकैरियोटिक कोशिका में जो डीएनए पाया जाता है, अब मैं डीएनए डीएनए बार बार कह रही हूँ, डीएनए का मतलब आप दिमाग में बैठा लो कि ये अनुवांशिक पदार्थ होता है। डीएनए क्या है, अनुवांशिक, अनुवांशिक पदार्थ होता है, ठीक है, अनुवांशिक पदार्थ होता है। तो ये जो अनुवांशिक पदार्थ होता है ये क्या होता है भाई, लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी स्थानांतरित करता है, ठीक है, गुणों का स्थानांतरण करता है। तो अब गुणों का स्थानांतरण करता है, अच्छा आप ध्यान रखेंगे, गुण का अर्थ ये नहीं होगा भाई कि आपके पापा जी पुलिस में हैं तो आप बन जाओगे पुलिस, ये गुण का स्थानांतरण नहीं होगा भाई। आपके पिताजी पुलिस में है तो आप पुलिस नहीं बनोगे, ये गुण का स्थानांतरण नहीं है। हाँ, अगर उनकी हो सकती है कि हाइट छोटी हो तो आपकी हाइट उसमें आ सकती है, ये गुण का स्थानांतरण है, ठीक है, ये लक्षणों का स्थानांतरण है। हो सकता है आंखों का कलर, बालों का कलर, है ना, चेहरे की आकृति कुछ उसमें मैच खाती है, तो वहां पर हो रहा है क्या, गुण का स्थानांतरण होता है डीएनए के द्वारा। तो ये है, ठीक है, आप गलत उससे मत समझ लेना कि मैं अरे मेरे पिताजी पुलिस में है तो मैं भी पुलिस बन जाऊंगा, डॉक्टर हैं तो डॉक्टर बन जाऊंगा, ये गुण नहीं होते हैं, भूल में आप मत रहिएगा, ठीक। तो अब देखते हैं कि जो डीएनए होता है, अब इसका स्पष्ट अपन नाम समझेंगे, इसकी खोज जिसको देखा किसने, इसकी खोज किसने की, इसके मॉडल किसने किए थे, अब हम देखते जाएंगे। चलिए देखते जाते हैं। तो सबसे पहले एक चीज़ मैं बता देती हूँ बच्चों, इसकी जो खोज की गई थी, इसकी जो खोज की गई थी, यानी कि हम बात करेंगे, देखिए कई बार बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, किस कारण कंफ्यूज होते हैं समझना, कि बच्चे बोलते हैं क्या डीएनए की खोज किसने की, वॉटसन एवं क्रिक ने की। अरे भाई वॉटसन एवं क्रिक ने तो मॉडल प्रस्तुत किया था। सब बच्चे को मैं पूछती हूँ तो फिर यही जवाब मिलता है मुझे, वॉटसन एवं क्रिक ने की थी। नहीं तो आप इस चीज को दिमाग में बैठाएंगे कि वॉटसन एवं क्रिक ने इसका मॉडल प्रस्तुत किया था।
ठीक है। लेकिन हम खोज, खोज की बात करें, देखिए खोज अर्थात हम वहां पर हमेशा बुक में भी आपको खोज ही लिखा रहेगा, लेकिन आपको ध्यान रखना है वॉटसन एवं क्रिक ने इसके मॉडल की खोज की थी, याद रखेंगे इसके मॉडल की खोज की थी, लेकिन इसको देखा सबसे पहले था कार्ल्सबर्ग ने। आप थोड़ा सा इसे ध्यान रखेंगे और नोट भी कर लेंगे, ठीक है। कार्ल्सबर्ग ने इसको सबसे पहले देखा था, ठीक है, इसको देखा था किसने? कार्ल्सबर्ग ने देखा था, ठीक है। अब किसको देखा था, तो अब बात करेंगे एक चीज और, जैसे कि मैंने पहले ही कहा कि डीएनए को सबसे पहले कार्ल्सबर्ग ने देखा था, लेकिन आपके पेपर में कंफ्यूज करता है। कैसे कंफ्यूज करता है? देखा था किसने और मॉडल प्रस्तुत किया था किसने, ऐसा अलग से डायरेक्ट एग्जाम में नहीं लिखा होता, वहां पर कंफ्यूज करता है, ठीक है। तो आपको याद रखना पड़ेगा, मॉडल की बात की जाए तो आप याद रखेंगे किसने? वॉटसन। ये है आपके कितने स्माइलिश दे रहे हैं, देखिए ये वॉटसन को आप हमेशा याद रखेंगे भाई, देखिए कितना चेहरा स्माइलिंग फेस, बहुत हंसते हुए हंसमुख भाई जैसे, तो ये हैं आपके वॉटसन, ठीक है। और ये है आपके, ये भी हंसमुख हैं बेचारे, बत्तीसी दिखा रहे हैं, ये है क्रिक। तो ये है वॉटसन और क्रिक, ठीक। तो वॉटसन और क्रिक ने डीएनए का मॉडल प्रस्तुत किया था। डीएनए की खोज यानी कि डीएनए मॉडल की खोज किसने प्रस्तुत किया, तो वॉटसन एवं क्रिक ने प्रस्तुत किया। आप दिमाग में बैठा के रखोगे। जबकि कार्ल्सबर्ग ने, कार्ल्सबर्ग ने इसको क्या किया था, देखा था, ठीक, ठीक है, इसको सिर्फ देखा था, ठीक। तो अब आपको समझ आ गया होगा कि किसने देखा और क्या किसने दे, अ, मॉडल प्रस्तुत किया। अब समझते हैं डीएनए को, ध्यान से समझेंगे कि ये कहाँ होता है। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि डीएनए जो होता है आपके कहाँ कहाँ पाया जाता है। जैसे कि मैंने तो पहले ही बता दिया कि भाई ये आपके डीएनए जो होते हैं वे आपके यूकैरियोटिक कोशिका में भी पाए जाते हैं, आपके प्रोकैरियोटिक कोशिका में पाए जाते हैं। साथ ही साथ एक चीज और ध्यान रखेंगे, डीएनए जो होता है, देखिए यहाँ पर मैं एक स्ट्रक्चर में दिखा देती हूँ। यहाँ पर जो मैंने स्ट्रक्चर बनाया हुआ है कोशिका का यूकैरियोटिक, जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि जो डीएनए होता है, डीएनए केंद्रक के अंदर तो पाया ही जाता है, साथ ही साथ आपको पता ही होगा हमारे बॉडी में जो एनर्जी स्टोर होती है बच्चों, हमारे बॉडी में जो ऊर्जा स्टोर होती है कहाँ पर संचित होती है आप बताइए। मैंने आपको पहले ही इसके बारे में जानकारी दी थी कि क्या होता है।
कि माइटोकॉन्ड्रिया, एक शब्द मैंने कहा था क्या, माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में, या इसमें भी डीएनए पाया जाता है, इसमें भी डीएनए पाया जाता है। आप नोट करेंगे इंपॉर्टेंट, क्योंकि केंद्रक के अंदर तो होता है, सबको पता है, लेकिन साथ ही साथ माइटोकॉन्ड्रिया में भी और यूकैरियोटिक कोशिका के अंतर्गत आता है आपका पादप कोशिका, क्या पादप कोशिका भी आता है, और इस पादप कोशिका के अंदर में उपस्थित होता है क्या, क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, हरित लवक। इसके अंदर क्या उपस्थित होता है, हरित लवक उपस्थित होता है, और हरित लवक में भी डीएनए पाया जाता है। इसे नोट करके रखेंगे, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आपके पेपर के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, साथ ही आपको नॉलेज रखने के लिए इसको भी जरूरत पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि सबको पता है भाई डीएनए केंद्र के अंदर होता है, डीएनए को आपके साइटोप्लाज्म में होता है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कोशिका के कोशिकांग जो है माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट, इनमें भी डीएनए पाया जाता है। क्लियर है? चलिए आगे देखते जाते हैं। आई होप ये आपको समझ आ रहा होगा। अब थोड़ी सी जानकारी और लेते जाते हैं। सबसे पहले एक चीज और मैं बताना चाहूंगी, न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, इसी डायग्राम में एक चीज और देखते जाइए, आप समझते जाइए। क्या देखिए, ये है आपका न्यूक्लिक एसिड। अब मैं, आप लोग सोच रहे होंगे कि मैडम डीएनए बताते बताते न्यूक्लिक एसिड क्यों बोली है, तो भाई बच्चों देखो, न्यूक्लिक एसिड जो होता है, न्यूक्लिक एसिड जो होता है वही डीएनए और आरएनए के रूप में पाया जाता है कोशिका के केंद्रक के अंदर। अर्थात कहने का मतलब ये है, ये कोई कोशिका है और कोशिका के अंदर जो केंद्रक है इसमें जो डीएनए आरएनए मौजूद होता है, इसको हम सीधे डीएनए आरएनए नहीं बोलते। पहले सीधे हम डीएनए आरएनए नहीं कहते, हम क्या कहते हैं उसे, न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। तो इस कोशिका के केंद्रक में न्यूक्लिक एसिड उपस्थित होता है। अब अब न्यूक्लिक एसिड जेनेटिक पदार्थ है, ठीक है। अब ये न्यूक्लिक एसिड दो टाइप के होते हैं, एक होता है डीएनए, एक होता है आरएनए। तो आपको अब समझ आ गया होगा कि भाई न्यूक्लिक एसिड को ही हम डीएनए की फॉर्म में भी प्रयोग करते हैं और न्यूक्लिक एसिड को आरएनए के रूप में भी प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब देखते जाइए, ये जो डीएनए होता है, जैसे कि मैंने पहले ही बताया, ये जो डीएनए होता है बच्चों, ये आपके माइटोकॉन्ड्रिया और न्यूक्लियस के अंदर उपस्थित होता है। कहाँ? माइटोकॉन्ड्रिया, देखते जाइए इधर, कहाँ उपस्थित होता है? माइटोकॉन्ड्रिया और न्यूक्लियस के अंदर उपस्थित होता है। हमने अभी जस्ट ही देखा था कि केंद्र के अंदर डीएनए उपस्थित होता है, साथ ही साथ माइटोकॉन्ड्रिया में भी होता है और क्लोरोप्लास्ट में भी होता है। ठीक है, ये तीनों चीज में पाया जाता है। अब आज जो हम बात कर रहे हैं कि डीएनए के बारे में, इसी के बारे में चर्चा कर रहे हैं। एक चीज और आप याद रखेंगे जो पेपर में ज्यादातर ही पूछता है, डीएनए जो होता है इसमें फास्फोरस तत्व पाया जाता है, फास्फोरस तत्व पाया जाता है। ठीक है, इस चीज को आप याद रखोगे क्योंकि फास्फोरस तत्व, नाइट्रोजन क्षार, इसमें बहुत कंफ्यूजन होने वाला है। अभी आपको रिमाइंड कराऊंगी, फास्फोरस तत्व सब दिमाग में अभी याद रखे रहिएगा कि मैडम फास्फोरस तत्व बोली थी। ठीक है, अब इतना चीज आपने पढ़ लिया कि डीएनए क्या है, कहाँ पाया जाता है। चलिए आप देखते जाते हैं हम इसके आगे के बारे में। चलिए अब समझते जाइए, जो डीएनए होता है इसका फुल फॉर्म होता है, यानी कि पूर्ण नाम होता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। क्या कहते हैं इसे? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। यहाँ पर आया एक शब्द न्यूक्लिक एसिड, अर्थात ये क्या है? न्यूक्लिक एसिड होता है। ठीक है, चलिए आगे देखें। डीएनए जो होता है, मैं आपको बता दूं बच्चों, ये बहुलक होता है, यानी कि पॉलीमर होता है। किसका? न्यूक्लियोटाइड्स का बहुलक होता है। डीएनए जो होता है न्यूक्लियोटाइड्स का बहुलक होता है। क्लियर है? अब ये जो बहुलक होते हैं, याद रखेंगे, ये श्रृंखला के रूप में पाए जाते हैं। मैं अभी पूरे डायग्राम से बताते जाऊंगी, आप अभी सिर्फ समझोगे कि डीएनए जो होता है न्यूक्लियोटाइड्स के पूरे बहुलक होते हैं, यानी कि न्यूक्लियोटाइड्स की पूरी श्रृंखला के रूप में ये पाया जाता है, जो कि सभी जीवों के केंद्रक के अंदर में मुख्य रूप से उपस्थित होता है, जो कि हमको पता है कि गुण सूत्र में डीएनए पाया जाता है। ठीक है, यानी कि आप ध्यान से देखोगे तो ये आपका अगर कोशिका है, ये क्या है आपका कोशिका है, तो कोशिका के अंदर होता है केंद्रक और केंद्रक के अंदर होता है ये क्रोमोसोम। इसी क्रोमोसोम का अगर अगर इस अलग से स्ट्रक्चर ऐसा बना के देखोगे तो इस प्रकार से आपको क्रोमोसोम दिखाई देगा और इसी में आपके जो डीएनए है इस तरह से आपको दिखाई देते हैं, यानी क्रोमोसोम में ही डीएनए लिपटे हुए होते हैं इस प्रकार से।
यानी कि ये गुण सूत्र में पाए जाते हैं, कहने का अर्थ ये है। ठीक है, अब समझिए, जैसे कि मैंने पहले बताया कहाँ माइटोकॉन्ड्रिया कोशिकांग और क्लोरो, माइटोकॉन्ड्रिया तथा क्लोरोप्लास्ट में डीएनए पाया जाता है। क्लियर है। अब समझिएगा ये क्या करते हैं, अनुवांशिक पदार्थ को पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित करते जाते हैं। क्लियर। अब ये है आपका क्या, कोशिका, कोशिका में क्रोमोसोम, क्रोमोसोम में आपका डीएनए और डीएनए में ही जीन्स जो है वो पाए जाते हैं। डीएनए में ही ऐसे छोटे छोटे जीन्स जो है पाए जाते हैं और जीन्स जो है यही जो है लक्षणों को स्थानांतरित करने का कार्य करते हैं। क्लियर है। चलिए आगे बढ़े। चलिए हम अब देखेंगे क्या डीएनए का रासायनिक संघटक देखेंगे। तो अगर हम डीएनए के रासायनिक संघटक के बारे में बात करें तो डीएनए जो होता है बहुत ही अधिक अणुभार वाला होता है, यानी कि उच्च अणुभार वाला होता है, जिसका हम अगर हम बात करें इनके अणुभार की तो लगभग होता है दस की घात छः से लेकर दस की घात सात डेल्टन तक होता है। ठीक है, इतने इसके अणुभार मतलब हाई उच्च अणुभार वाले ये होते हैं। अब हम बात करें इसके रासायनिक संकेत, तो जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि ये क्या होते हैं, न्यूक्लियोटाइड के क्रम होते हैं, अर्थात डीएनए जो होता है न्यूक्लियोटाइड का क्रम होता है। हम क्या बात करते हैं, डी ऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड, हम इसकी बात करते हैं। तो ये डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक जो एसिड होता है बच्चों, ये क्या होता है, न्यूक्लियोटाइड का ही क्रम होता है। ठीक है, ये क्या होता है, न्यूक्लियोटाइड का ही क्रम होता है। तो हम यहाँ पर कहते हैं कि न्यूक्लियोटाइड का क्रम अर्थात न्यूक्लियोटाइड की श्रृंखला से मिलकर बनी होती है। ठीक, तो एक न्यूक्लियोटाइड में क्या-क्या चीज होते हैं भाई, एक न्यूक्लियोटाइड के बारे में अगर हमको पता हो जाए कि इसमें क्या-क्या चीजें होती है तो ये पूरी श्रृंखला जो हमको न्यूक्लियोटाइड की दिखाई देगी तो सीधी बात है उसमें वही चीजें होंगी जो एक न्यूक्लियोटाइड में होंगी। तब अब हम देखेंगे कि ये जो न्यूक्लियोटाइड का जो क्रम है, ये जो न्यूक्लियोटाइड का जो क्रम होता है बच्चों, ये क्या है, श्रृंखला है न्यूक्लियोटाइड का। तो अगर हम न्यूक्लियोटाइड के श्रृंखला या चैन के बारे में बात करें तो इसमें एक न्यूक्लियोटाइड में क्या-क्या चीजें होंगी, तो एक न्यूक्लियोटाइड के अंदर, एक न्यूक्लियोटाइड में तीन चीजें होती है, एक न्यूक्लियोटाइड में तीन चीजें होती है। तो पहला होगा आपका क्या, पहला जो चीज है इसे याद रखेंगे क्या, पेंटोज शर्करा। ठीक है, पेंटोज शर्करा यानी कि शुगर होता है। दूसरा होगा फॉस्फेट, फॉस्फेट ग्रुप होगा यानी फॉस्फेट समूह होगा। तीसरा जो होता है उसे हम कहते हैं क्या, नाइट्रोजन, क्षार, नाइट्रोजन क्षार, ये तीन चीजें ही पाई जाती है। ये पूरा क्या है? न्यूक्लियोटाइड का क्रम है। ये क्या है? न्यूक्लियोटाइड का क्रम है, अर्थात न्यूक्लियोटाइड की श्रृंखला है। तो इस एक न्यूक्लियोटाइड की हम बात करें, एक न्यूक्लियोटाइड की हम बात करें तो तीन चीजें पाई जाती है। कौन कौन सी? पेंटोज शुगर, ठीक है, पेंटोज शर्करा, फॉस्फेट ग्रुप होगा और तीसरा नाइट्रोजन बेस। यही चीजें जो होंगी पाई जाती है। ये तीन ही चीजें जो है एक न्यूक्लियोटाइड में पाई जाती है। यानी कि हम बात करें N प्लस आपके P, नाइट्रोजन क्षार, फॉस्फेट और शर्करा, ये तीन चीजें ही पाई जाती है। ठीक है, अब हम बात करेंगे कि एक में तो ये है, ये एक, एक न्यूक्लियोटाइड में तो ये तीन चीजें पाई जाएगी, तो सीधी सीधी बात है कि ये तो पूरी श्रृंखला है, तो सभी श्रृंखला में क्या होगा भाई? सभी श्रृंखला में P प्लस S और N ही पाया जाता है, अर्थात सभी न्यूक्लियोटाइड क्रम में फॉस्फेट, शर्करा और नाइट्रोजन क्षार का ही क्रम पाया जाता है। अब इस नाइट्रोजन क्षार में बच्चों, इस नाइट्रोजन क्षार में दो चीजें होती है, कौन कौन सी आप याद रखेंगे। इस नाइट्रोजन क्षार की मैं बात कर रही हूँ, यहाँ पर मैं लिखती हूँ, आप ध्यान देंगे, इधर बात करते हैं, देखते जाइए। ये है आपका नाइट्रोजन क्षार। नाइट्रोजन क्षार दो टाइप के होते हैं, ठीक है, नाइट्रोजन क्षार दो टाइप के, एक होता है क्या प्यूरिन, एक होता है क्या पिरामिडिन, ठीक है, एक होता है क्या प्यूरिन और एक होता है क्या पिरामिडिन। अब ये प्यूरिन और जो पिरामिडिन होते हैं बच्चों, नाइट्रोजन क्षार कितने टाइप के होंगे? दो टाइप के, प्यूरिन और पिरामिडिन। तो ये जो प्यूरिन होते हैं ये होंगे एडेनिन, ग्वानिन और पिरामिडिन होते हैं थाइमिन और साइटोसिन। ये हो गए। मतलब आप याद रखेंगे नाइट्रोजन जो क्षार होते हैं दो टाइप के होंगे। पहला है क्या, नाइट्रोजन क्षार के अंदर कौन कौन सी चीजें आएंगी, प्यूरिन और पिरामिडिन होंगी। तो प्यूरिन के अंतर्गत क्या क्या चीजें होंगी, इसके अंतर्गत होता है एडेनिन और ग्वानिन। एडेनिन और ग्वानिन, कंफ्यूज नहीं होंगे आप। एडेनिन और ग्वानिन जो होता है यही होता है क्या, प्यूरिन में। इसको ए और जी से हम डिनोट करते हैं। वैसे ही पिरामिडिन की बात करें तो पिरामिडिन जो होता है ये होता है क्या, टी और सी, अर्थात थाइमिन और साइटोसिन। क्लियर है, थाइमिन और साइटोसिन, ये होगा प्यूरिन और पिरामिडिन। अब इसको थोड़ा सा और देखते हैं, प्यूरिन और पिरामिडिन हमेशा बराबर होते हैं। बच्चों एक नियम होता है, एक साइंटिस्ट थे चारग्राफ, चारग्राफ का नियम था, उसने कहा इस प्यूरिन की जितनी मात्रा होगी उतनी ही पिरामिडिन की मात्रा होगी, अर्थात प्यूरिन की मात्रा पिरामिडिन की मात्रा के बराबर होती है। एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था चारग्राफ, उन्होंने ये चीजें बताई थी। ठीक है, तो अभी हम देखेंगे कि इसमें डीएनए की संरचना में किस प्रकार से मौजूद होते हैं। क्लियर? तो आगे देखते जाइए कि ये जो प्यूरिन है, अर्थात ए, ये प्यूरिन है, यहां पर ऐसा बनाते हैं ए, और इधर डबल बॉन्ड टी के साथ और सी ट्रिपल बॉन्ड जी के साथ। याद रखेंगे वो क्या चीज लिखा है, आप समझते जाइए। ये जो प्यूरिन है बच्चों, ये क्या है, प्यूरिन है और ये पिरामिडिन है। ये अभी लिखा है ना मैंने, यह पिरामिडिन क्या है, टी है, और प्यूरिन क्या है, ए है। तो ये जो ए होता है यानी कि प्यूरिन जो होता है टी के साथ डबल बॉन्ड के साथ ये जुड़ता है। अब ये डबल बॉन्ड क्या है, ये है आपका हाइड्रोजन बॉन्ड है, हाइड्रोजन बॉन्ड होता है। ठीक है, यानी कि adenine hydrogen double hydrogen bond के साथ थायमिन के साथ जुड़ता है, और ये आपका जो साइटोसिन होता है ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ ग्वानिन के साथ जुड़ता है। ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ क्या जुड़ेगा, सी जी के साथ ही जुड़ता है, अर्थात ये भी क्या है आपका प्यूरिन है, आपका जी आपका प्यूरिन और पिरामिडिन आपका सी अर्थात साइटोसिन। क्लियर है, यानी कि प्यूरिन के साथ पिरामिडिन जुड़ता है, ए के साथ एडेनिन के साथ हमेशा थाइमिन जुड़ेगा और ग्वानोसिन के साथ आपको क्या जुड़ेगा, सॉरी ग्वानिन के साथ हमेशा साइटोसिन जुड़ता है। क्लियर है, ये आपको समझ, यही आपकी बेसिक नॉलेज है। डीएनए में सबसे बेसिक चीजें तो यही है कि आपको पता होना चाहिए कि डीएनए जो होता है न्यूक्लियोटाइड की श्रृंखला होती है। पूरा स्ट्रक्चर अभी समझते जाएंगे कि कैसी संरचना होती है। ये मूल मुख्य रूप से जो चीजें हैं वो स्टार्टिंग का ये है। ठीक है, तो चलिए आप देखते हैं किसकी बात कर रहे हैं हम, रासायनिक संघटक की। जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि तीन चीजें होती है क्या, ये है आपका फॉस्फेट ग्रुप, जैसे कि मैंने पहले ही बताया ये क्या है, फॉस्फेट समूह, और ये क्या है आपका पेंटोज शर्करा, और ये क्या है आपका नाइट्रोजन बेस। ठीक, तो यहाँ पर नाइट्रोजन बेस एडेनिन का है, ऐसे ही आपके ग्वानिन का बनेगा, आपके साइटोसिन का बनेगा, आपके थाइमिन का बनेगा। हर का अलग-अलग रासायनिक संघटक का स्ट्रक्चर बनता है। क्लियर है? तो हमने देखा कि प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड में, प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड में आपके नाइट्रोजन क्षार पाए जाते हैं, पेंटोज शर्करा पाए जाएंगे और फास्फोरिक अम्ल पाए जाते हैं। ये तीन ही चीजें जो है वो पाई जाती है। इंपॉर्टेंट तो सबसे ज्यादा यही चीजें होती है। क्लियर है?
अब आप याद रखेंगे ये है आपका पेंटोज शुगर। आप ऐसा रखिए, देखिए पहला कार्बन, दूसरा एक कार्बन ये, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये और ये है आपका पांचवा कार्बन। पेंटोज शुगर ये पांच कार्बन, कार्बनी होता है। आप अगर यहाँ देखोगे दूसरे कार्बन पर ऑक्सीजन ग्रुप क्या है, यहाँ पर नहीं जुड़ा है, दूसरे कार्बन पर ऑक्सीजन जो है नहीं जुड़ा है, इसलिए इसका नाम जो है यानी कि ऑक्सीजन परमाणु नहीं पाया जाता, अतः इसे हम क्या बोलते हैं, इसीलिए हम इसको कहते हैं क्या, डीऑक्सीराइबोज कहा जाता है। इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, डीऑक्सीराइबोज कहते हैं। ठीक है, ये देखिए यहाँ पर सेकंड कार्बन पर, दूसरे कार्बन पर ऑक्सीजन जो है वो नहीं जुड़ा है, इसीलिए हम क्या बोल दिए, ऑक्सीजन परमाणु नहीं जुड़ने के कारण इसको हम कह दिए क्या, डीऑक्सीराइबोज कह दिए। क्या बोले इसको, डीऑक्सीराइबोज कहते हैं। I hope आप अब आपको समझ आ गया होगा कि इसे डीऑक्सी क्यों कहा जाता है। डीऑक्सीराइबोज जो स्टार्टिंग में लिखा होता है वो क्यों लिखा होता है, इसके कारण लिखा होता है। क्लियर हो गया होगा, क्लियर है। चलिए आगे देखें। अब हम इसके स्ट्रक्चर की बात करें कि एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, थाइमिन का स्ट्रक्चर किस प्रकार से होता है। तो ये है आपके क्या, डीएनए में पाए जाने वाले नाइट्रोजन क्षार। ये क्या है, सब नाइट्रोजन क्षार होते हैं। ये है आपका एडेनिन है, ये है आपका ग्वानिन, ये है साइटोसिन और ये है आपका थाइमिन होता है, जो कि आपके डीएनए में उपस्थित होता है। अब देखते जाइए इसके संरचना के बारे में समझते जाएंगे कि डीएनए की आणविक संरचना कैसी होती है। तो अब देखते जाइए भाई इसकी संरचना जो सबसे सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट आपके पेपर के लिए होता है, डीएनए की संरचना का नामांकित चित्र बनाइए, या फिर पूछता है डीएनए की संरचना की क्रियाविधि को समझाइए, या फिर पूछेगा डीएनए के वॉटसन एवं क्रिक मॉडल को समझाइए। सब अलग-अलग तरीके से प्रश्न बनते हैं, आंसर आपको ऐसा ही लिखना है, बताते जाते हैं। चलिए देखते जाइए। तो सबसे पहले हम बात करें किसकी, डीएनए की। तो डीएनए जो होता है बच्चों, डीएनए जो होता है दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला से मिलकर बना होता है। सबसे पहले बात करें तो ये दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला से मिलकर बना होता है। दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला से मिलकर बना होता है। ठीक है, जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि एक न्यूक्लियोटाइड के अंदर क्या क्या चीज़ें होती है, फॉस्फेट ग्रुप होता है, शर्करा होता है, पेंटोज शुगर होता है, फॉस्फेट ग्रुप होता है और नाइट्रोजन क्षार होता है। क्लियर है? तो ये सारी चीज़ें, तो जैसे कि यहाँ पर लिखा है दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड, तो एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड की श्रृंखला तो ये हो गई, ठीक है, और दूसरी जो हो गई वो ये हो गई। इस प्रकार से दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड की श्रृंखला बनी होती है। क्लियर है? अब देखिए इसको अगर देखें तो इस प्रकार से दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड की श्रृंखला होती है। क्लियर है? अब अगर हम इस डीएनए पॉलीन्यूक्लियोटाइड की श्रृंखला की बात करें तो ये है आपका एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला, ये हो गया, ठीक, और ये हो गई क्या, दूसरी पॉलीन्यूक्लियोटाइड की श्रृंखला। जो एक सीरीज जो होता है थ्री डैश सिरा होता है और दूसरा जो सिरा होता है, जो थ्री जहां होगा इधर से क्या हो जाएगा, ये फाइव डैश हो जाएगा और ये फाइव है तो ये हो जाएगा थ्री डैश हो जाता है। थ्री डैश सिरा और फाइव डैश सिरा, यानी कि स्ट्रक्चर ये कह रहा है कि डीएनए की जो संरचना आप देखोगे तो ये कुंडली नुमा संरचना होती है, डबल होती है और कुंडली यानी कि द्विकुंडलित संरचना होती है जो कि पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला से मिलकर बनी होती है। दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड की श्रृंखला से मिलकर डीएनए बनी होती है जो कि कुंडलित संरचना होती है। देखा कुंडली के समान ऐसे ऐसे जो सांप होता है ऐसे ऐसे होता है, है ना, सर्कल ऐसे ऐसे, तो ऐसे ही दो कुंडलित संरचना होती है इस प्रकार से। क्लियर है? अब हम डीएनए की बात करें तो सबसे पहले आप देख रहे होंगे कि ऊपर का जो सिरा है कौन सा, ये देखिए एक सिरा जो होगा वो थ्री डैश सिरा होगा और नीचे का सिरा फाइव डैश, यानी कि विपरीत होती है एक दूसरे के दोनों सिराएं कैसी होंगी, विपरीत होती है, अर्थात एक तरफ थ्री डैश है तो दूसरी तरफ फाइव डैश और दूसरी तरफ फाइव डैश है तो नीचे की तरफ थ्री डैश सिरा होता है। क्लियर है? चलिए अब आगे देखें, जैसे कि हमने पहले ही पढ़ा हुआ था कि जो ये पूरे न्यूक्लियोटाइड के क्रम होते हैं तो इस न्यूक्लियोटाइड में क्या क्या चीज़ें होती है, इसमें हमने पहले ही बताया था, इसमें होता है फॉस्फेट और शर्करा, P S plus P plus S, ये सारी चीज़ें होती है फॉस्फेट और शर्करा, ठीक है, यानी कि फॉस्फेट और शुगर इसमें पाया जाता है। साथ ही इसमें नाइट्रोजन बेस पाया जाता है, साथ ही इसमें क्या, नाइट्रोजन बेस पाया जाता है। तो नाइट्रोजन बेस जो है, नाइट्रोजन बेस जो है कौन कौन से है, एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, थाइमिन। यानी कि हमने जैसे कि पहले ही बताया, हमने पहले ही क्या बताया था, हमने बताया था ए हमेशा देखिए इस प्रकार से नाइट्रोजन बेस का क्रम जो है जुड़ा होता है इस तरह से, ठीक है। पूरे कुंडली के नुमा संरचना होती है और ये जो कुंडली नुमा जो संरचना होती है इसी के बीच में, इसी के देखिए ये कुंडली नुमा संरचना है और इसी में आपके प्यूरिन और पिरामिडिन जो है जुड़े होते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड से। देखिए किस प्रकार से, जो कि मैंने पहले ही बताया था कि ए हमेशा ट्रिपल बॉन्ड से टी के साथ जुड़ता है और जी हमेशा ट्रिपल बॉन्ड के साथ सी के साथ जुड़ता है या सी ट्रिपल बॉन्ड जी के साथ जुड़ता है, ठीक है। आप आगे पीछे लिख सकते हो। तो यहाँ पर हम बनाते हैं क्या, सबसे पहले ए डबल बॉन्ड टी के साथ, सी ट्रिपल बॉन्ड जी के साथ, टी डबल बॉन्ड ए के साथ, ए डबल बॉन्ड टी के साथ और सी ट्रिपल बॉन्ड जी के साथ, जी ट्रिपल बॉन्ड सी के साथ, फिर ए डबल बॉन्ड टी के साथ, टी डबल बॉन्ड इसका ए के साथ। इस प्रकार से आपकी जो है डीएनए की श्रृंखलाएं प्यूरिन और पिरामिडिन इस प्रकार जुड़े होते हैं। डीएनए में प्यूरिन और पिरामिडिन अर्थात एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, थायमिन इस प्रकार से अरेंज होते हैं। क्लियर है। और इसमें फास्फेट और आपके पेंटोज शुगर की जो संरचना है वो भी पाई जाती है, जो कि आपको दिखाई दे रही है, ठीक। अब एक न्यूक्लियोटाइड जो है दूसरे न्यूक्लियोटाइड से, यानी कि जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड की जो श्रृंखला बनी है, एक न्यूक्लियोटाइड दूसरे न्यूक्लियोटाइड से किससे, फास्फो डाई एस्टर, फास्फोडाइएस्टर बंध द्वारा जुड़े होते हैं। एक न्यूक्लियोटाइड दूसरे न्यूक्लियोटाइड से फास्फोडाइएस्टर बंध के द्वारा जुड़े होते हैं। क्लियर है। अब देखते जाइए इसमें क्या चीजें। अब यहाँ पर हमने बनाया पूरा कुंडली की संरचना। अब अगर कुंडली की संरचना देखोगे तो ये जो बीच का जो भाग होता है बच्चों, बीच का बोलते हैं हम इसको अक्षीय भाग कहते हैं। ये किस तरीके की संरचना होती है, ये हम डीएनए की संरचना को देखोगे तो कुंडली के नुमा संरचना होती है। भाई कुंडली के, ये कुंडली के नुमा अगर संरचना है तो बीच का भाग क्या कहता है, अक्षीय भाग कहलाएगा, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है, अक्षीय भाग कहलाता है। अब देखते जाइए, ये जो एक कुंडली हो गया, ये दूसरा कुंडली, दो, अगर हम कुंडली की बात करें कि एक कुंडली में कितने न्यूक्लियोटाइड होते हैं, तो एक कुंडली में दस न्यूक्लियोटाइड, एक कुंडली में कितने न्यूक्लियोटाइड होते हैं? दस न्यूक्लियोटाइड होते हैं। दस न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी कितनी होती है बच्चों? चौंतीस एंगस्ट्रॉन होती है सबसे पहले तो, ठीक है। दस न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी कितनी होती है? चौंतीस एंगस्ट्रॉन होती है। एक न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी, ये है एक न्यूक्लियोटाइड, ये है और ये दूसरा, दो न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी कितनी होती है? तीन दशमलव चार एंगस्ट्रॉन होती है। देखिए एक कुंडली में, एक ये कुंडली है तो इस कुंडली के अंदर जो नाइट्रोजन बेस जितने भी होंगे और इनके बीच की दूरी होगी, तो एक न्यूक्लियोटाइड यानी कि एक कुंडली की हम बात करें अभी, एक कुंडली में टोटल न्यूक्लियोटाइड कितने हैं? दस न्यूक्लियोटाइड हैं। एक कुंडली में कितने न्यूक्लियोटाइड हैं? दस न्यूक्लियोटाइड हैं। दस न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी कितनी है? चौंतीस एंगस्ट्रॉन होती है। और दो न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी कितनी होती है? तो दो न्यूक्लियोटाइड के बीच की जो दूरी होती है बच्चों वो होती है क्या? आपके तीन दशमलव चार एंगस्ट्रॉन होती है। क्लियर है? अब देखते जाइए कैसे। अब हम बात करें, ये हो गई न्यूक्लियोटाइड, दस न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी, ये दो न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी, ये क्या है? दो न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी है। क्लियर है? अब हम बात करें कि इसमें शुगर फास्फेट हो गया, इस 10 न्यूक्लियोटाइड अर्थात 10 न्यूक्लियोटाइड को हम क्या कहते हैं? याद रखेंगे, इसे हम कहते हैं वन पिच कहते हैं, यानी कि एक पिंच कहा जाता है, एक पिच कहा जाता है। याद रखेंगे इसको हम क्या बोलते हैं? एक पिच कहा जाता है। तो इस प्रकार से ये डीएनए की संरचना बनी होती है। याद रखेंगे ये हमेशा हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ ही जुड़ते हैं। प्यूरिन हमेशा पिरामिडिन से हाइड्रोजन बंध से ही जुड़े होते हैं, यानी कि A double bond hydrogen bond से टी के साथ जुड़ेगा, थाइमिन के साथ, G triple bond hydrogen bond के साथ, जी के सी के साथ जुड़े होते हैं। तो इस प्रकार से डीएनए की संरचना पाई जाती है। यानी कि द्वि, एक बार हम फिर से रिपीट करते हैं, डीएनए जो होता है दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला से मिलकर के बना होता है, जिसमें फॉस्फेट, शर्करा, नाइट्रोजन क्षार पाए जाते हैं। नाइट्रोजन क्षार के अंतर्गत प्यूरिन और पिरामिडिन पाया जाता है। प्यूरिन के अंतर्गत एडेनिन, एडेनिन और ग्वानिन होते हैं, जबकि आपके पिरामिडिन के अंतर्गत साइटोसिन और थाइमिन होते हैं। एडेनिन हमेशा किसके साथ? थाइमिन के साथ जुड़ेगा डबल हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ, और ग्वानिन हमेशा साइटोसिन के साथ ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ जुड़ा होता है। ये सबसे ज्यादा बेसिक चीजें हैं।
अब हम न्यूक्लियोटाइड की बात करें तो एक कुंडली में टोटल 10 न्यूक्लियोटाइड पाए जाते हैं और 10 न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी होती है 34 एंगस्ट्रॉन होती है, ठीक है। और दो न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी होती है 3.4 एंगस्ट्रॉन होती है। इस 10 न्यूक्लियोटाइड को हम कहते हैं वन पिच कहा जाता है। क्लियर है। अब दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड, एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड इधर और एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड इधर, दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी होती है 20 एंगस्ट्रॉन, 20 एंगस्ट्रॉन होती है। ये जो आपको दिखाई दे रहा है एक और दो, तो दो न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी कितनी होती है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी 20 एंगस्ट्रॉन होती है। तो ये है आपका क्या, डीएनए की संरचना इस प्रकार से पाई जाती है। क्लियर है? I hope आपको ये समझ आ गया होगा। इसको एक बार और देखिएगा। देखिए अगर हम केमिकल इसी की स्ट्रक्चर की बात करें, ये तो हमने बता दिया, ठीक। अगर हम इसके केमिकल स्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पर ये जो दिखाई दे रहा है एक न्यूक्लियोटाइड, ठीक है, एक न्यूक्लियोटाइड ये, दूसरा न्यूक्लियोटाइड ये, दोनों ही फॉस्फेट से ही जुड़े होते हैं। याद रखेंगे फॉस्फेट और शुगर से ही ये जुड़े होते हैं, ठीक। तो यहाँ पर आप देखोगे एक न्यूक्लियोटाइड दूसरे न्यूक्लियोटाइड से फास्फोडाइएस्टर बंध के द्वारा जुड़ा होता है। यहाँ पर मैंने बताया फास्फोडाइएस्टर बंध से जुड़ा होता है। एक न्यूक्लियोटाइड दूसरे न्यूक्लियोटाइड से, एक न्यूक्लियोटाइड दूसरे न्यूक्लियोटाइड से फास्फोडाइएस्टर बंध के द्वारा जुड़े होते हैं और एडेनिन थाइमिन के साथ, ग्वानिन साइटोसिन के साथ इस प्रकार से डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड के साथ जुड़ा होता है। क्लियर है आप लोगों को? I hope ये आपको समझ आ गया होगा। इस प्रकार से ये डायग्राम डीएनए का बना होता है जो कि डबल हेलिक्स होता है। यही है आपका वॉटसन एवं क्रिक मॉडल। I hope ये आपको समझ आ गया होगा, आप अच्छे से पढ़ रहे होंगे और आपको पढ़ने में मज़ा आया होगा। आप इसको एक दो बार रिपीट करके देखोगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा कि मैडम क्या-क्या चीज़ें बोली हुई थी। बहुत ही बे-, बेसिक चीज़ें हैं। देखिए हमेशा याद रखेंगे डीएनए में फॉस्फेट ग्रुप पाया जाता है, डीएनए जो कि आपके मेल में होता है, ठीक है, फॉस्फेट ग्रुप डीएनए में पाया जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें ये है, आपको याद रखनी है। और नाइट्रोजन क्षार होता है। तो ये है आपका डीएनए जो कि अनुवांशिक पदार्थ होता है, कोशिका में ये चीज़ें पाई जाती है। बाद में हम आरएनए के बारे में पूरा डिटेल बताएंगे कि आरएनए में क्या होता है। याद रखेंगे डीएनए में एडेनिन थाइमिन के साथ जुड़ता है, लेकिन आरएनए में थाइमिन के जगह वहां पर एडेनिन जो है यूरेसिल के साथ जुड़ता है। यूरेसिल देखेंगे ए टी के साथ डीएनए में जुड़ा, लेकिन जैसे ही आरएनए पढ़ेंगे हम तो जो ए जो है, अ, आपके डबल बॉन्ड के साथ, डबल बॉन्ड के साथ यूरेसिल के साथ जुड़ता है, यू के साथ। <coughs> ए यू के साथ यूरेसिल यानी कि यू अर्थात यूरेसिल के साथ जुड़ता है, एडेनिन यूरेसिल के साथ किसमें, आरएनए में जुड़ता है। तो ये है संपूर्ण आपका डीएनए। आई होप आपको समझ आया होगा, आप इसको अच्छे से पढ़ सकते हैं। आई होप बच्चों ये चीज़ें आपको समझ आई होंगी, आप मेरे से अच्छे से पढ़ रहे होंगे, समझ रहे होंगे। तो बच्चों इसी तरीके से आप मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, गूगल प्ले पर जाइए, वहाँ पर Abhipsa एप्लीकेशन है, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं, आप वहाँ से कोर्सेज को खरीद सकते हैं। साथ ही साथ आप W W W dot Abhipsa dot in पर भी जा करके कोर्सेज को परचेस कर सकते हैं। बच्चों इस तरीके से कोर्सेज खरीदने के लिए, मेरे द्वारा जो पढ़ाए गए कोर्सेज खरीदने के लिए आप मेरा जो ये कूपन कोड है सी एच वाई हंड्रेड पर उसमें आप अप्लाई करें, जिससे आपको टेन परसेंट की छूट प्राप्त हो जाएगी। अधिक जानकारी के लिए आप double eight two one triple zero nine eight seven पर भी जाकर आप अधिक जानकारी ले सकते हैं। आई होप आपको समझ आया होगा। धन्यवाद।